स्वागत है आपका FunFinance में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे ICICI bank के क्रेडिट कार्ड के जो पॉइंट्स होते हैं वो कैसे रिडीम करें। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ICICI का अगर आपके पास प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड है तो उसके जो पॉइंट्स आप रिडीम करोगे उसको आपको स्टेटमेंट क्रेडिट नहीं मिलेगी, उसके आप वाउचर ही ले सकते हो। अगर कोरल या दूसरा कोई कार्ड है तो उसमें स्टेटमेंट क्रेडिट मिलती है और उसके लिए आपको कस्टमर केयर में कॉल करके लेना होगा। मैं आपको वाउचर लेने का बता रहा हूँ, जो आपको Payback के पॉइंट्स मिलते हैं वो कोई भी Payback के मिलते हो उसके लिए आप ये यूज़ कर सकते हो। आपको मैं पहले रिवॉर्ड्स और उसकी सारी चीज़ों के बारे में बता देता हूँ, थोड़ा वर्थ क्या है, चीज़ें क्या है समझा देता हूँ। और तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसका जो reward point होता है उसकी वर्थ होती है 25 पैसा। स्टेटमेंट क्रेडिट अवेलेबल होती है ICICI के इसमें, बट प्लेटिनम का जो क्रेडिट कार्ड होता है ICICI platinum credit card, और मेरे पास पे भी वही है, उसके लिए स्टेटमेंट क्रेडिट नहीं होती है, आपको वाउचर ही लेना होता है। अगर आपका कोरल या दूसरा कोई कार्ड है तो उसमें स्टेटमेंट क्रेडिट मिलेगी, उसके लिए आपको कस्टमर केयर में कॉल करके उनको रिक्वेस्ट प्लेस करना होगा। पॉइंट इसके जो एक्सपायर होते हैं वो तीन ईयर में एक्सपायर हो जाते हैं। और Reward Redemption चार्जेस, हाँ दोस्तों इसमें Reward Redemption चार्जेस है, बहुत बुरी चीज़ है ये, मतलब बहुत ज़्यादा लगाते हैं। आप अगर वाउचर भी रिडीम कर रहे हो उसके लिए भी चार्जेस लगाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ 500 से लेस अमाउंट का अगर वाउचर रहता है, जैसे कि 250 का आपका कोई वाउचर रहता है तो आपको 25 रुपीज़ प्लस जीएसटी लगेगा। और अगर आपका वाउचर 500 से ज़्यादा लग रह, रहता है तो 99 रुपीज़ प्लस जीएसटी, मतलब 117 रुपीज़। अगर आप 1000 रुपीज़ का वाउचर ले रहे हो तो 117 रुपये आपके स्टेटमेंट में, नेक्स्ट मंथ के स्टेटमेंट में ऐड होके जाएगा, मतलब आपको उतना वो चार्जेस लगेगा Reward Redemption करने के लिए। मोबिक्विक पे आपको 400 पॉइंट रहते हैं। वाउचर मैंने देखा है जो भी मैक्सिमम वाउचर इनके अवेलेबल है वो 2000 रुपीज़ से ही, 2000 पॉइंट से अवेलेबल है, मतलब आपको 500 रुपीज़ का मिलेगा वाउचर और, और उसके लिए आपको फीस लगेगी। तो आप थोड़ा सा वो कैलकुलेशन करके, ईयर एक्सपायरी देख के कैलकुलेशन करके ही करें। और ये जो फीस लगा रहे हैं और कन्वर्जन रेटिंग का कम है, प्लेटिनियम में स्टेटमेंट क्रेडिट नहीं देते, इसके लिए मैं ICICI के जो क्रेडिट कार्ड रिवॉर्ड सिस्टम है उसको 2.5 रेटिंग दूंगा आउट ऑफ 5। ये FunFinance का हमारा रेटिंग है। दोस्तों मैं अभी आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे रिडीम करना है। तो रिडीम करने के लिए सबसे पहले आपको या तो I-mobile में लॉगिन कर लेना है या तो Payback की Website पे आपको लॉगिन कर लेना है। अगर आपने लॉगिन नहीं किया तो आप साइन अप करके Payback का अगर आपका लिंक वगैरह नहीं है तो कस्टमर केयर का नंबर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप उनसे कांटेक्ट कर लीजिए, नंबर लिंक कर लीजिए और आपको उसमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कर लेने के बाद में आपको कुछ कुछ डिटेल्स, मैं I-mobile का बता रहा हूँ, मोटा मोटी सब में ये स्टेप्स सिमिलर ही रहेंगे।
आपको स्क्रॉल करना है साइड में, जैसे ये साइड साइड में जाके जो अगर आपके पास दो तीन कार्ड है तो आपका सेकंड या थर्ड नंबर पे हो सकता है, मेरा थर्ड नंबर पे आता है, उस पर मैनेज पे जाना है। जैसे ही आप मैनेज पे जाओगे ना दोस्तों, मैनेज कार्ड का ऑप्शन ये रहा, उससे आपको लेटेस्ट बिल में जाना है, तो वहां पे आपके पॉइंट्स दिखेंगे। जैसे आप मेरे यहाँ पे पॉइंट्स देख रहे हो टू सेवन सेवन टू, तो इतने पॉइंट्स है, ये मैं रिडीम कर सकता हूँ। यहाँ पे जो रिडीम नाउ का ऑप्शन है उस पर मुझे क्लिक करना होगा। अब रिडीम नाउ पे मैं जैसे ही चला जाऊंगा, ये देखो आईसीआईसीआई और payback का जो जॉइंट पोर्टल है वो यहाँ पे खुल जा रहा है। अब मुझे डायरेक्टली ये अमेजोन का वाउचर दिखा रहे हैं। जैसे जैसे आप नीचे स्क्रॉल करोगे, फिल्टर करोगे, आपको दूसरे भी कोई वाउचर देख रहे हैं तो वो भी देख सकते हो। मैं अमेजोन का वाउचर प्रेफर करता हूँ क्योंकि मैं लाइक बहुत सारी चीज़ें अमेजोन से खरीद सकता हूँ, बिल भर सकता हूँ, तो इसके लिए मैं ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का वाउचर जो टू थाउजेंड पॉइंट्स में मिलेगा वो मैं लूँगा। उसको मुझे सिलेक्ट कर लेना है, क्वांटिटी एक रहेगी और कंटिन्यू पे मैं क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करके मैं आगे बढ़ूंगा और तो वो मुझे कंफर्म करेगा कि ये इसके चार्जेस है, आप रिडीम करना चाहते हो, ये ये मेल आईडी पे आपके यहाँ पे होगा। तो मेल आईडी और मोबाइल नंबर आपका आप चेक कर लेना बराबर है क्या नहीं। और यहाँ पे देखो दोस्तों, उन्होंने बताया कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्लस जीएसटी आपको जो चार्जेस लगेंगे वो भी है। और रिडीम नाउ पे आपको क्लिक करोगे, जैसे आप रिडीम नाउ पे क्लिक करोगे आपको आपका कोड आ जाएगा और ये मैसेज आ जाएगा। और ये देखो मुझे कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपके पॉइंट आप ऐसा वो पूरा मैसेज आ चुका है। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मतलब सिंपल प्रोसेस है, बट पॉइंट सिस्टम इनका कुछ इतना खास नहीं है। मतलब आप चार्जेस लगाते हो Reward Redemption के, जो एक अच्छी बात नहीं है। और बीस पच्चीस रुपया रहा तो समझा, बट ये हंड्रेड रुपीज़ का वो भी वाउचर ले रहे तभी। तो आप भी आपका फीडबैक देना मुझे, आपको कैसा लगता है इसका Reward Redemption प्रोसेस। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिए। और इसके अलावा मैंने दूसरे क्रेडिट कार्ड्स के भी पॉइंट रिडम्पशन करे, उसकी प्लेलिस्ट यहाँ पे डाल दी है, वो भी आप चेक कर सकते हो। और क्रेडिट कार्ड रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैंने चैनल पे डाले, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपके दोस्तों के पास में भी कोई क्रेडिट कार्ड होगा तो उनके साथ में भी ये चैनल की लिंक शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।